नमस्कार दोस्तों विल्चेर इंडिया के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे CP200 Cerebral Palsy Wheelchair के बारे में ये कर्मा का CP200 Cerebral Palsy Wheelchair है कर्मा मोबैलिटी सोलुशन आप देख सकते हैं हम step by step कैसे आपको इसको fold करना है transportation वगरा के लिए और कैसे वापिस fold से आप इसको install कर सकते हैं एक एक करके हम सभी चीजा इसमें आपको बताएंगे इस वीडियो में तब हम आपको इसके parts कैसे आपको निकालना है fold के लिए वो दिखाते हैं इस type से आपको इसके footrest निकालने रहेंगे देख सकते हैं इस type से आप इसके footrest रिमू कर सकते हैं इसके handrest इस type से आप रिमू कर सकते हैं इस type से आप रिबू कर सकते हैं सपोर्टेट क्लेम जो लगे हैं यह इस type से आप इनको निकाल सकते हैं बेक सीट आपको इस type से इसका निकालना रहेगा सीट इस type से आपको निकालनी रहेगी और इस type से आप इसको easily fold कर सकते हैं तो देख सकते हैं आप यह fold हो गया है सिप्पी विलचेर अब इसको step by step कैसे आप install कर सकते हैं वो भी हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे इस type से आपको open करना रहेगा इसको इस type से आपको इसका seat लगाना रहेगा easily fit हो जाएगा इस type से आपको इसका back fit लगाना रहेगा इस टाइप से यहां पर आपको इसका हेड रेस्ट लगाना रहेगा यह इस पेशली सेरेबल पलसी चायल्ड के लिए ही डिजाइन की गई है विलजे इस टाइप से आपको इसका हेंड डेस्ट लगाना रहेगा जो हाइट एड़ेस्टेबल भी है इस टाइप से आपको इसके फूट्रेस्ट लगाने रहेंगे जो इविलएट है इविलएट फूट्रेस्ट दिये गए हैं इसमें यह विलचेर रिक्लाइनिंग भी हो जाती है पूरी टील्ट हो जाती है बेट टाइप विलचेर भी आप इसको बोल सकते हैं अब हम आपको इसके रिक्लाइनिंग फंचिन के बारे में बताते हैं इस टाइप से आप इसको सेरेबल पलसी चैल्ड की आराम के लिए यूज़ कर सकते हैं सोने के लिए तो देख सकते हैं आप यह पूरी टील्ट हो गई है इस टील्ट फंच्छन इस टाइप से इस विलचेर में यह दो टाइप से टील्ट होती है आप ऐसे भी इसको यूज़ कर सकते हैं और जैसे मैंने पहले बताया था वैसे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं इस टाइप से भी यह टील्ट होती है और उस टाइप से भी टील्ट होती है तो देख सकते हैं आप दोनों फंच्छन इस विलचेर में हैं इसके फूट्रेस को आपको इस टाइप से नीचे करना है उपर कैसे करना है वो भी आप देख लीजिए एक बार इस टाइप से आपको इसको उपर करना है इसमें अटेंडेंट ब्रेक भी है देख सकते हैं यह अटेंडेंट ब्रेक भी है अगर आप सिप्यू इलचेर को कहीं घुमा रहे हैं तो आपको अटेंडेंडेंट ब्रेक से भी इसको कंट्रूल कर सकते हैं और इसमें रियर मेग विल में भी ब्रेक दिया गया है इस टाइप से तो इसका फ्रंट विल भी आप देख सकते हैं इस टाइप का फ्रंट विल है इस टाइप का रियर मेग विल है और यह ड्रेंप विल्चेर पलटने का चांस नहीं रहता है इसे देख सकते हैं आप इसकी जो छोड़ाई भी है वो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं बेक सिट की यह देख सकते हैं आप सीपी चायल्ड को कमफर्ट के इसाब से आप इनको पीछे से एड्जेस्ट कर सकते हैं इस टाइप का इसमें एड्जेस्टिंग जो दिये गए हैं आप इनको से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं और इनको उपर नीचे भी कर सकते हैं आप देख सकते हैं यहां पे नहीं लगे हूए और यहां पे दूहल दिये गया हैं तो आप इनको यहां पे ह시고吸ड कर सकते हैं और इस से और उपर भी शिप्ट कर सकते हैं। अ सब्सक्राइट तक इस एध विलचेट को 20 साल तक यूज़ कर सकता है। और ये headrest भी उपर नीचे हो जाता है ये भी height adjustable है देख सकते आप ये move भी हो जाता है अलग-अलग direction में move हो जाता है प्लस इसका head rest भी है उपर नीचे हो जाता है height adjustable है देख सकते हैं इसमें safety belt दिया गया है और ये cross belt दिये गया है जो chest belt आप बोल सकते हैं इनको जो cerebral palsy child के लिए बहुत ही important है क्योंकि उसका nick वगेरा पर control नहीं होता है उस वज़े से especially उनके लिए ही design की गई है wheelchair तो आप देख सकते हैं कर्मा cerebral palsy wheelchair CP200 इस type से आप install कर सकते हैं और इस wheelchair को online purchase करने के लिए आप हमारी website www.wilchairindia.com जरूर विजिट करें lowest price में available with free shipping all over India और हमारे channel को subscribe जरूर करें और हमारे new video updates के लिए bell icon पे जरूर क्लिक करें दिने वादोस्त।